हाँ जी, देखिए जरा, तो आज का हमारा क्वेश्चन है explain the concept of consumer surplus. तो कंज्यूमर सरप्लस किसे कहते हैं? आपके सामने इस कॉन्सेप्ट को बहुत आसान सी भाषा में समझाने के लिए मैंने सिर्फ और सिर्फ दो पिक्चर आपके सामने रखे हैं। अगर आप इन दो इमेज को देख करके चीजें समझ गए हैं तो आपके लिए बहुत ईजी हो जाएगा, लेकिन अभी आपको अगर समझ में नहीं आया है तो मैं एक एग्जाम्पल ले रहा हूं, उससे आपको और अच्छी तरीके से चीजें क्लियर हो जाएंगी। अभी तो आप कंफ्यूज होंगे दो पिक्चर को देख करके, क्या ये, ये दोनों इमेजेस कैसे कंज्यूमर इक्विलिब्रियम को डिफाइन कर पा रहे हैं। आइए चलिए सुनते हैं जरा इसको। मान लीजिए अभी जैसे कि आपके एग्जाम्स अब सारे आने वाले हैं और एग्जाम में अभी इकोनॉमिक्स का आप स्टूडेंट भी हैं, तो इकोनॉमिक की फीस अगर आपकी थ्री थाउजेंड रुपीज़ भी होती तब भी आप रेडी थे पे करने के लिए, क्योंकि कहीं ना कहीं ये आपके लिए एक नेसेसरी चीज़ हो गई, आपके लिए नेसेसरी चीज़ों में आता है। और पूरा कोर्स अगर आपका थ्री थाउजेंड रुपीज़ में अगर हम करवा करके दें तो आप जो स्टूडेंट मेरे हैं वो तब भी कोर्स को बाय करते और शायद कोर्स लेने के लिए वो रेडी भी होते। तो इसका मतलब है कंज्यूमर विलिंग टू पे, आप तीन हजार रुपये भी पे करने की इच्छा रख सकते थे, लेकिन आपकी फीस वन थाउजेंड रुपीज आपसे चार्ज की गई। अब जब आपकी फीस वन थाउजेंड रुपीज चार्ज की गई तो अगर मैं तीन हजार रुपये भी आप पे कर सकते थे, पर मैंने आगे से ही आपसे हजार रुपये ही फीस चार्ज किया, तो इसका मतलब क्या हुआ, दो हजार आपके बच गए ना। ये जो दो हजार आपके बच गए यही आपका सरप्लस हो गया, एज अ कंज्यूमर सरप्लस इसी को कहेंगे हम। क्लियर है जी? तो पहले आप समझ, समझ पाए इस एग्जाम्पल से कंज्यूमर सरप्लस किसे कहते हैं। जैसे कि आप तो ये है रेडी टू पे, ठीक है ना, ये क्या है आपका willing to pay, consumer, consumer willing to pay, आप ये पे कर सकते थे, लेकिन क्या हुआ, एक्चुअल पे आपने करा। तो एग्जाम्पल ले रहा हूं कि थ्री थाउजेंड रुपीज भी आप पे कर सकते थे, बट एक्चुअली आपने पे कितना करा, थाउजेंड रुपीज, क्योंकि आपने फीस ही थाउजेंड रुपीज चार्ज करा आपसे। तो जो आपका बच गया, कितने रुपए आपके बच गए, आपके बच गए दो हजार रुपए। यही आपका एज अ कंज्यूमर क्या हो गया। मैं ये नहीं कह रहा आप कंज्यूमर है मेरे, आप मेरे स्टूडेंट हैं, बट फिर भी चलिए समझाने के में सब कुछ जायज है। इसी को हम क्या कहेंगे कि ये कंज्यूमर सरप्लस है। अब बताइए इस इमेज का क्या मतलब था, आप समझ में आए आपको कि कंज्यूमर रेडी टू पे और कंज्यूमर एक्चुअल पे, जिसका डिफरेंस आएगा वो क्या होगा, कंज्यूमर सरप्लस होगा। ये चीजें क्लियर हुई जी। अब कंज्यूमर सरप्लस का फॉर्मूला भी किसे कहते हैं, इसी को जो है कंज्यूमर सरप्लस का फॉर्मूला भी की अगर बात करें तो ये कंज्यूमर सरप्लस का अपना एक फॉर्मूला भी होता है। ठीक है जी, यहाँ तक आपको समझ में आया। अब कुछ प्रैक्टिकल एग्जाम्पल तो ले ही लिए हमने, कुछ और बातों पे ध्यान रखते हैं, कुछ और चीजें हम समझने की कोशिश करते हैं कंज्यूमर सरप्लस क्या है। फिर से मैं अपने उसी एग्जाम्पल को लेकर के सामने आता हूं आपके। मान लीजिए कि आपको बहुत तेज प्यास लग रही है, आप काफी देर से पानी ढूंढ ही रहे थे, लगभग तीन से चार घंटा सैंतालीस डिग्री के टेम्परेचर में पानी ढूंढते ढूंढते आपको समय हो चुका है। अब आपको एक पानी बेचने वाला आपको नजर आया और आप ये भी देख रहे हैं कि बिल्कुल ठंडा पानी वो बेच रहा है और प्यास भी उतनी जबरदस्त। आप उसके पास भागते हुए गए और यहाँ तक कि आपके अंतरात्मा ये कह रही है कि अगर वो पचास रुपए भी मांग लेगा तो आप पचास रुपए भी उसको दे देंगे। तो कंज्यूमर रेडी टू पे क्या है, फिफ्टी रुपीज। क्लियर है? और आप एक्चुअल में वो आपसे सिर्फ दो रुपए चार्ज करता है, तो एक्चुअल पे करा आपने दो रुपए, तो अड़तालीस रुपए क्या हुआ, कंज्यूमर सरप्लस हो गया। हाँ, मैं ये जरूर मानता हूं कितनी भी तेज प्यास लग रही हो, अगर वो आपसे एक लाख रुपए मांगता तो आप नहीं देते, नहीं दे, देते आप। अब मेरा सवाल यहीं पर आ गया कि प्यास इतनी तेज लग रही थी, पचास रुपए तक तो गए बट एक लाख रुपए तक क्यों नहीं गए? भैया दो रुपए की चीज के लिए पचास रुपए तक तो पहुंचे आप। देखिए समझने की जरूरत है चीजों को। दो रुपए की चीज है, उसके लिए आप पचास रुपए तक तो पहुंच गए, लेकिन वो अगर एक लाख रुपए तक चार्ज करता उसके लिए तो आप एक लाख रुपए देते नहीं देते, पर फिर एक लाख रुपए तक क्यों नहीं पहुंचे, पचास तक क्यों पहुंचे? दोनों ही सवाल जायज है। आप बताइए जरा, क्योंकि <clears throat> जो उससे आपको ड्रिंक करने के बाद जो सेटिस्फेक्शन लेवल मिलता आपको, वो पचास रुपए के आसपास आपको मिलता, तो जो कि आपको वर्थ लगता उसके लिए वो पे करना। लेकिन लाख रुपए जितना सेटिस्फेक्शन लेवल तो आपको नहीं मिलेगा उससे, चाहे आपको कितनी ही प्यास लग रही हो, इसलिए उसके लिए आप लाख रुपए भी पे नहीं करेंगे। तो आपने जो दो रुपए पे करा और पचास रुपए आप पे कर सकते थे, एक्चुअल पे क्या करा आपने, दो रुपए पे पचास रुपए कर सकते थे, अड़तालीस रुपए का जो आपने एक्स्ट्रा सेटिस्फेक्शन आपको मिला वो आपका सरप्लस में चला गया, वो एज अ कंज्यूमर सरप्लस हो गया। समझे इस चीज को जी? अब आप इस बात को भी अच्छे समझते हैं, बात करते हैं इसके हम डायग्राम की, तो डायग्राम को समझने की कोशिश करते हैं, फिर भी बहुत सारे पॉइंट्स हैं उस पर भी चर्चा करेंगे वन बाय वन कर करके। डायग्राम पूरा मैं बना करके दिखाऊंगा क्योंकि आपको, अ, नोट्स के थ्रू समझाता हूं तो थोड़ा सा उससे मजा कम हो, आता है। अगर आप पूरा ही बनाऊं आपको तो आप ज़्यादा बेटर समझ पाएंगे। देखिए एक ग्राफ में दो एक्सिस होते हैं जो आप जानते हैं और समझते भी हैं कि एक वाई एक्सिस होता है और एक आपका जीरो है और एक आपका एक्स एक्सिस है। खैर ग्राफ के अंदर टेंथ में आपने देखा होगा कि फोर एक्सिस देखे होंगे, एक आपका वाई पॉजिटिव एंड वाई नीचे नेगेटिव, एक्स राइट साइड में पॉजिटिव और एक्स लेफ्ट में नेगेटिव। बट यहां पर हम नेगेटिव चीजों को लेकर नहीं चल रहे हैं, सिर्फ पॉजिटिव लेके चीजों को लेकर चल रहे हैं, इसलिए ग्राफ के सिर्फ दो ही पार्ट लिए गए, पॉजिटिव वाई एक्सिस और पॉजिटिव एक्स एक्सिस। बात करते हैं आपके सेटिस्फेक्शन लेवल की, या फिर अगर आपके सेटिस्फेक्शन लेवल को रिप्रेजेंट कौन करता है जी, ये बताएंगे आप कि सेटिस्फेक्शन लेवल को रिप्रेजेंट कौन करता है, बताओ।
जी आपके सेटिस्फेक्शन लेवल को जो रिप्रेजेंट करता है वो है marginal utility. समझे? सेटिस्फेक्शन लेवल को कौन रिप्रेजेंट करता है? marginal utility. तो ये जो मैंने लाइन ड्रॉ किया है ये मैंने marginal utility का करा है in the terms of money. मेरी <coughs> मेरी बात समझ पाया? और ये तो यहां पर जो ये एक्सिस है आपका एमयू का है, ये ये आपका एमयू लेवल बता रहा है। सेटिस्फेक्शन लेवल को हम क्या बोलते हैं? एमयू। जैसे मान लीजिए एक आइसक्रीम कंज्यूम करने का आप तो जनरली ऐसे ही बोलेंगे बहुत मजा आया, लेकिन आप इकोनॉमिक्स के टर्म्स में आप इसको एक्सप्रेस कर सकते हैं, ऐसी कोई अजम्पशन है हमारे, तो आप ऐसे बोल सकते हैं कि मुझे 20 यूटिल का सेटिस्फेक्शन मिला। तो जो आपको सेटिस्फेक्शन लेवल मिला कंजम्पशन से, उस सेटिस्फेक्शन लेवल को हम बोलते हैं marginal utility, जो आपको संतुष्टि मिलती है। तो marginal utility को हम इस लेवल पे बता रहे हैं, ये marginal utility है, ठीक है। और यहां पर आपके पास पे नीचे क्वांटिटी है, ये आपके अपने क्वांटिटी है। और आपको पता है कि जितनी कम क्वांटिटी आपके आप कंज्यूम करेंगे, फर्स्ट यूनिट के आप पे आपकी marginal utility क्या रहेगी, ज़्यादा रहेगी। और अगर आपने एक यूनिट का कंजम्पशन करा तो नेक्स्ट यूनिट से आपको जो सेटिस्फेक्शन लेवल मिलेगा वो पहले के कंपेरेटिवली कम हो जाएगा। नेक्स्ट यूनिट का कंजम्पशन करोगे तो आपका सेटिस्फेक्शन लेवल पहले से कम हो जाएगा, क्योंकि law of diminishing marginal utility यही कहता है कि जैसे जैसे आप किसी कमोडिटी का कंजम्पशन कंटिन्यूसली करोगे तो नेक्स्ट यूनिट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल हमारा कम होता चला जाता है। ये हमने ऑलरेडी इसके बारे में अच्छे से डिस्कस किया कि ऐसा क्यों होता है, वो हमने इमेज के साथ में उसको अच्छे से समझाता है। तो खैर वो जो चीज़ समझ चुके हैं उस पर नहीं जाएंगे। तो यहाँ पर ये आपका डायग्राम किसका हो गया, एम यू एम का हो गया। ये left to right downward negative slope का है। क्यों है? क्योंकि अगर एक चीज़ बढ़ रही है तो दूसरी घट रही है। कौन सी चीज़ बढ़ रही है? अगर आप कंजम्पशन बढ़ा रहे हो तो आपका law of diminishing marginal utility के थ्रू आपका एम यू डिक्रीज हो रहा है। तो दोनों में नेगेटिव रिलेशन है, तो नेगेटिव रिलेशन वाला कोई भी आपके आप शेप बनाओगे तो लेफ्ट टू राइट डाउनवर्ड ही बनेगा, नेगेटिव स्लोप का ही बनेगा। अब बात करते हैं हम यहाँ पर प्राइस का। एक बात बताइए मुझे कि अगर आपको ये marginal utility मिल रहा है ये, तो क्या आप इस लेवल तक पे कर सकते हैं? बताओ। अगर marginal utility का लेवल अगर आपका ये है, ये एमयू का लेवल बता रहा है, अगर आपको ये एमयू मिल रहा है तो क्या आप इस प्राइस को भी पे कर सकते हो? कर सकते हो, क्योंकि जितना आपको सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है आप उतना प्राइस आप पे कर सकते हो। मैंने एक अच्छे से एग्जांपल से पिछले क्लासेस से तो हम आगे बढ़े हैं, समझाया था मैंने आपको क्या कि आपको यहाँ पर बीस रुपए प्लेट अगर आपके कोई गोलगप्पे हैं या फिर मान लीजिए बीस रुपए का एक आइसक्रीम है, तो आप एक आइसक्रीम का कंजम्पशन करोगे और उसके बाद आप घर अपने चले जाओगे, ठीक है। लेकिन अगर वही आइसक्रीम दो रुपए का हो तो आप वहां पर एक आइसक्रीम पर नहीं रुकने वाले हो, आप चार पांच आइसक्रीम कंज्यूम करोगे। तो आप ऐस-, आपका ऐसा बिहेवियर क्यों है? इस पर हमने समझा था कि जब आप बीस रुपए का आइसक्रीम है तो आपने एक आइसक्रीम कंज्यूम किया तो आपको सेटिस्फेक्शन लेवल ये मिला, प्राइस भी आपने ये पे करा। आप सोच रहे हो कि यार नेक्स्ट कंज्यूम करूंगा मजा तो आएगा, मन भी तो है मेरा, नेक्स्ट आइसक्रीम भी कंज्यूम करने का मेरा मन तो है, मजा तो आएगा, लेकिन satisfaction level because of law of diminishing marginal utility मेरा डिक्लाइन होगा, बट पेमेंट तो मुझे प्राइस तो वही पे करना पड़ेगा, प्राइस तो फॉल नहीं होगा। तो मैं जो पे कर रहा हूं और जो मैं रिसीव कर रहा हूं वो कम है, इस वजह से आप जो है नेक्स्ट आइसक्रीम कंज्यूम करने का डिसीजन नहीं लोगे। बट वही प्राइस अगर दो रुपए है और आपको इतना सेटिस्फेक्शन लेवल मिला तो नेक्स्ट जब आप कंज्यूम करोगे तो पे यही करोगे, पर सेटिस्फेक्शन लेवल डाउन भी हो जाए तो क्या दिक्कत है, आपके पेमेंट से तो ज्यादा है, आपके प्राइस से तो ज्यादा है, तो आप सेकंड यूनिट भी कंज्यूम करोगे। अगर आप थर्ड कंज्यूम करते हो तो कोई बात नहीं, प्राइस से तो ज्यादा है, इसलिए कम प्राइस पर हम ज्यादा कंजम्पशन कर सकते हैं और ज्यादा प्राइस पर हम कम कंजम्पशन करते हैं। बेसिकली ये किस चीज पर एप्लीकेबल है, ये लो इस चीज पर एप्लीकेबल है कि मैं जितना पे कर रहा हूं उसके इक्वल तक अगर मुझे सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है तो मैं रेडी हूं उसको बाय करने के लिए। समझे नहीं समझे? क्लियर है? अगर मैं लो पे कर रहा हूं तो लो तक सेटिस्फेक्शन लेवल आ रहा है तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाई पे कर रहा हूं तो हाई सेटिस्फेक्शन लेवल मिलेगा इतने लेवल का तो मैं बाय करूंगा, सेटिस्फेक्शन लेवल इतना भी मिलेगा तो मैं बाय नहीं करूंगा। जैसे अगर आपने एक ग्लास पानी पी लिया, दूसरे ग्लास पानी पीने का आपका मन भी है क्योंकि प्यास बहुत जबरदस्त थी, पर आप नहीं पियोगे क्योंकि दूसरे में आपको लगेगा क्या कि अब मुझे सेटिस्फेक्शन लेवल कम मिल रहा है बट पेमेंट तो उतनी ज़्यादा ही जा रही है, तो आप नो करके चले जाओगे। तो कुल मिलाकर के इतनी बड़ी लंबी चौड़ी कहानी बताने का मतलब क्या था कि कंज्यूमर जितना सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है वहां तक पे कर सकता है। मानते हैं इस चीज को? क्लियर है? तो बताइए मुझे एक बात कि ये अगर सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है तो क्या कंज्यूमर ये पे कर सकता है? कर सकता है ये पे? ये कंज्यूमर पे करने के लिए रेडी है, consumer willing to pay. But market में, मार्केट ने जो प्राइस डिसाइड करा है अपना, वो प्राइस डिसाइड क्या करा मार्केट ने? मार्केट ने, क्योंकि देखिए प्राइस डिसाइड कहां से होता है आप बताइए। प्राइस किसी भी कम्युनिटी का प्राइस डिसाइड करता है मार्केट की डिमांड एंड सप्लाई फोर्स, उससे प्राइस डिसाइड होता है। बट मार्केट में प्राइस का डिसाइड हुआ ये, तो आपको इतना सेटिस्फेक्शन लेवल के लिए आप इतना भी आप पे कर सकते थे, लेकिन आपको मार्केट ने जब प्राइस ही ये डिसाइड करा तो पे तो आपको ये करना पड़ेगा ना, आप जबरदस्ती थोड़ी इसको पैसा पकड़ाओगे। मेरी बात समझे ही नहीं समझे? मैंने एक पानी का एग्जांपल लिया ना कि पचास रुपए भी पे कर सकते हो आप, क्योंकि पचास रुपए का मजा आपको दे देगा क्योंकि आपका प्यास का लेवल ही उतना ज्यादा है, लेकिन वो दो रुपए ही आपसे ले रहा है, तो अड़तालीस रुपए जो आप एक्स्ट्रा पे कर सकते थे वो आपका बच गया, वो आपका सरप्लस हो गया। इसीलिए कंज्यूमर इस कम्युनिटी पे इतना सेटिस्फेक्शन लेवल के लिए इतना पे कर सकता था, बट उससे प्राइस क्या चार्ज किया जा रहा है, प्राइस इतना ही। प्राइस का मैंने लाइन ऐसे क्यों ड्रॉ करा, सवाल यह है, आप देखिएगा कम यूनिट का कंजम्पशन करें या ज्यादा यूनिट का कंजम्पशन करें, प्राइस तो कांस्टेंट रहता है। आप ऐसे नहीं बोल सकते एक आइसक्रीम कंज्यूम करने के बाद सेकंड आइसक्रीम से कि भैया आप दूसरे से मुझे मजा कम आ रहा है तो उसका प्राइस थोड़ा कम करो, करेगा वो कम? प्राइस तो कांस्टेंट रहेगा, चाहे आप कम यूनिट का कंजम्पशन करें आप ज्यादा का कंजम्पशन करें, तो इसलिए प्राइस आपका तो कांस्टेंट रहेगा चाहे क्वांटिटी आपकी ज्यादा या कम हो। इसलिए प्राइस को मैंने पैरेलल टू एक्स एक्सिस बनाया है, ये प्राइस कर्व है। तो कंज्यूमर इस कमोडिटी के वन यूनिट के लिए, अगर मैं बात करूं कि कंज्यूमर इस कमोडिटी के वन यूनिट के लिए उस वन यूनिट पे सेटिस्फेक्शन लेवल उसको ये मिल रहा है, तो ये भी पे कर सकता था, बट उससे लिया कितना गया ये, तो ये जो उसका बच गया, जो ये प्राइस उसका पैसा बच गया, ये वाला, समझ रहे हो आप, ये, ये कहां चला गया उसके, भैया ये उसके सरप्लस में चला गया है। भाई मेरी बात समझे या नहीं समझे? एक एक्स्ट्रा यूनिट के लिए भी एक एक्स्ट्रा यूनिट का कंजम्पशन कर रहा है तो उसको कितना उसको सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है, ये सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है, पर उसे पे, उसे पे कितना करवाया, इतना ही पे करवाया, तो ये भी उसके सरप्लस में चला गया। तो सारा सेक्शन क्या है ये वाला, ये सारा उसके सरप्लस का हिस्सा है। भाई मेरी बात समझ पा रहे हैं क्या पता पढ़ा रहा हूं मैं, क्लियर है? तो डायग्राम समझ में आया कि ऐसा डायग्राम क्यों है? डाउट है तो फिर भी पूछ सकते हैं आप, मैं दोबारा बना दूंगा डायग्राम। किसी को डाउट है भाई कमेंट करके जरा बताइए, किसी स्टूडेंट को कोई डाउट है? नेहा गुप्ता कह रहे हैं सर मेरे पास डाउट है, तो नेहा पूछिए क्या डाउट है? नहीं है, चलिए फिर हम आगे बढ़ते हैं। तो जी कंज्यूमर सरप्लस का मीनिंग समझ में आया, कंज्यूमर सरप्लस का फॉर्मूला समझ में आया, कंज्यूमर सरप्लस का डायग्राम समझ में आया आपको, ठीक है। अब आप कहोगे सर ये जो प्राइस, ये प्राइस डिसाइड कहां से हुआ? अब सवाल आपका बिल्कुल जायज है कि सर ये प्राइस कहां से डिसाइड हुआ, कौन डिसाइड करता है ये प्राइस? तो जनरली देखिएगा, मैं ये बात कभी भी बिल्कुल भी नहीं कहूंगा कि देखिए जैसा कि हमने इलेवंथ में या ट्वेल्थ में पढ़ा था, भैया वो पढ़े हुए आपका जमाना हो चुका है, आपको याद नहीं है, तो काफ़ी टाइम हो गया उस चीज़ को पढ़े हुए। और दूसरी बात है, आपने क्या पता सेल्फ स्टडी की हो तो उतने अच्छे से आपको चीज़ें नहीं पता हो, तो वो सारी चीज़ें मुझे बतानी होंगी यहाँ पर। तो ये एक्सपेक्ट करना कि मैं हर चीज़ बता के चलूँगा आपको। देखिए जी, प्राइस प्राइस डिसाइड कैसे होता है मैं उसकी भी बात कर लेता हूँ। ये हमारे पास में वाई एक्सिस है, ये जीरो एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस है। एक बात बताइए जरा मुझे, एक सिंपल सा एग्जांपल लेते हैं, मैं कुछ एग्जांपल समझाऊंगा पहले, उसके बाद मैं डायग्राम पे वापस लौट करके आऊंगा। देखिए, डिमांड हंड्रेड यूनिट है एंड सप्लाई सिक्सटी यूनिट है और प्राइस थर्टी रुपीज है, ठीक है जी। तो बाजार में तीस रुपए कीमत है और डिमांड आपका सौ यूनिट है, सप्लाई साठ यूनिट है, तो ज्यादा क्या है? डिमांड। तो जो चीज ज्यादा होती है कंपटीशन उन्हीं लोगों में क्रिएट होता है ना, तो कंपटीशन किस में क्रिएट होगा? डिमांड कौन करता है? कंज्यूमर। तो डिमांड ज्यादा है, एक्सेस क्या है? डिमांड। तो कंपटीशन किस में क्रिएट होगा? कंज्यूमर में। और कंज्यूमर में कंपटीशन किस चीज को लेकर क्रिएट हो रहा है? लेने के लिए। तो प्राइस क्या हो जाएगी? इंक्रीज। तो ये प्राइस तो हो ही नहीं सकता है, प्राइस तो यहाँ इंक्रीज हो जाएगा। तो आपको पता है कि जब डिमांड सप्लाई से ज्यादा होता है तो प्राइस इंक्रीज होती है। ये बात समझ में आया? उसके बाद देखेंगे, मान लीजिए कि प्राइस मैंने कर दिया अस्सी रुपए और डिमांड हो गया चालीस और सप्लाई हो गया पचास, ठीक है जी, क्लियर है। अब बताइए एक्सेस क्या है? तो एक्सेस सप्लाई है, तो कंपटीशन किसमें क्रिएट हो जाएगा? सप्लायर में। सप्लायर बेचने के लिए आपस में लड़ रहे हैं, इससे प्राइस क्या होगा? डाउन हो जाएगा। तो भैया ये प्राइस भी डिसाइड नहीं हुआ आपका, है ना। तो बताइए कौन सा प्राइस स्टेबल हो सकता है? मान लीजिए आपने पैंतीस रुपए रखा और डिमांड पचास है और सप्लाई भी पचास है, ठीक है जी। अब बताइए ज्यादा कौन है? इक्वल है, तो कंपटीशन किसे में क्रिएट होगा? प्राइस इंक्रीज या डिक्रीज होने के चांसेस हैं। तो मतलब कि प्राइस कब आपका जो डिसाइड होता है, जब डिमांड एंड सप्लाई क्या हो आपस में इक्वल हो। ये बात समझ में आपको आई या नहीं आई? क्लियर है? तो इसको ग्राफ से समझते हैं हम कैसे। मान लीजिए डिमांड कर्व आपका ये है, ये आपका डिमांड कर्व है, लेफ्ट टू राइट डाउनवर्ड ये भी बना। आप बोलोगे सर डिमांड कर्व और आपका एमयू कर्व बिल्कुल सेम ही बना रहे हो सर, क्या दोनों में कोई फर्क नहीं है? बिल्कुल कोई फर्क नहीं है। लास्ट क्लास हमने पढ़ा है, क्या पढ़ा है? Derivation of demand curve with the help of marginal utility, कि जो marginal utility होता है वही डिमांड कर्व होता है। मैं उस पर चर्चा नहीं करूंगा, फिर मैं टॉपिक को फिर वापस वहीं पे ले जाऊंगा, नहीं तो आप पे रिकॉर्डेड है, ये बहुत अच्छी बात है कि आप रिकॉर्डेड क्लासेस को बार बार रिपीट कर करके देख सकते हो, ठीक है। तो खैर ये डिमांड कर्व है हमारा। अब हम बात करते हैं सप्लाई कर्व की, तो वो लेफ्ट टू राइट अपवर्ड होता है। क्यों होता है? आप एज अ सप्लायर सोचो, जिसकी प्राइस इंक्रीज होगी आप उसी की सप्लाई ज्यादा करने में इंटरेस्टेड होंगे, समझे या नहीं समझे? जिसकी प्राइस ज्यादा होगी, जैसे मान लीजिए कि स्टूडेंट के लिए ज़्यादा डिमांड मैथ्स स्टैट्स की भी रहती है, है ना, तो भाई उसकी सप्लाई बढ़ाने की मैं सोचूंगा, जरूर बढ़ाऊंगा मैथ्स स्टैट्स की। बात समझे या नहीं समझे कुछ आप? हल्का हल्का सा बीच बीच में चलना चाहिए एडवर्टाइजमेंट पे। क्लियर है जी, समझ रहे हैं? तो यहां पर आप देखेंगे कि आपके पास में सप्लाई क्या है, जैसी प्राइस बढ़ेगी सप्लाई बढ़ेगी, तो पॉजिटिव रिलेशन है ना, तो पॉजिटिव रिलेशन में लेफ्ट टू राइट अपवर्ड बनता है आपका डायग्राम। अब डिमांड एंड सप्लाई कहां इक्वल है? यहां पर इक्वल है। अगर मैं ऊपर की बात करूं तो ऊपर तो डिमांड ये है, है ना, और सप्लाई ये है, तो सप्लाई ज्यादा हो गया, एक्सेस सप्लाई है, कंपटीशन सप्लायर में क्रिएट होगा, प्राइस फॉल होगा, तो ये प्राइस रख के फायदा नहीं है। नीचे प्राइस रखूं तो सप्लाई ये है और डिमांड ये है, तो यहां पर एक्सेस डिमांड है, तो प्राइस इंक्रीज होगा, तो ये प्राइस रख के फायदा नहीं है। तो कौन सा प्राइस डिसाइड होगा? जहां पे डिमांड एंड सप्लाई, यहां पर देखिएगा डिमांड को टच करके नीचे आ रहा है, डिमांड ये सप्लाई को टच करके नीचे आ रहा है, तो सप्लाई भी ये है। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है जी? कोई डाउट? तो ये मेरे पास में क्या है, ये प्राइस है, तो ये क्या आ गया, प्राइस हो गया। तो आपको पता लगा ये प्राइस कहां से डिसाइड हुआ है भैया, समझे? तो पहले मार्केट डिमांड एंड सप्लाई की वजह से एक प्राइस सेट हो गया। अब ये प्राइस वो सेट हो गया जो आप विलिंग थे पे करने के लिए, उससे बिलो सेट हो गया। तो जो अपर वाला सारा पार्ट क्या हो गया आपका, आपका बेनिफिट में चला गया, आपका एज अ कंज्यूमर सरप्लस हो गया। अब बताओ पूरा डायग्राम समझ में आया या नहीं आया? भाई समझ में आया? बताइए जरा, नहीं आया तो मैं दोबारा ही बना सकता हूं, बताओ। क्लियर है जी?
चलिए जी, समझ में आ गया जी। तो कैसे भी आप डायग्राम बना लें एग्जाम के अंदर, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। डायग्राम फिर से अगर आप एक बार, डायग्राम बहुत जरूरी है। लास्ट क्लास में डायग्राम में मुझे कुछ बच्चे कंफ्यूज नजर आए थे, तो इस बार मैंने सोचा कि डायग्राम को बनाया जाए ना कि दिखाया जाए। हाँ जी, चलिए फटाफट देखिएगा। सबसे पहले प्राइस डिसाइड करेंगे हम, ठीक है। प्राइस कैसे डिसाइड करेंगे हम? ये हमारा प्राइस है, सॉरी ये हमारा प्राइस है, ठीक है जी। ये हमारा डिमांड कर्व है, ये हमारा सप्लाई कर्व है, और ये इक्वल यहाँ पर है। तो ये प्राइस है, ये क्वांटिटी है, इक्विलिब्रियम पॉइंट है, ये ओ एक्सिस है, ये एक्स, इन सब के जी मार्क्स बनते हैं। तो आप ये मत सोचिएगा कि इसको आप ना नहीं लिखेंगे, लिखना पड़ेगा आपको। और आइए कंज्यूमर सरप्लस की बात करता हूँ। ओरिजिन है, वाई एक्सिस है, एक्स एक्सिस है, और यहाँ पर क्वांटिटी है, यहाँ पर आपका एम यू का लेवल है, ठीक है। और आपके पास में ये आपका एम यू का डायग्राम भी हो गया। अब एम यू का लेवल हो गया, मार्केट ने तो ये प्राइस डिसाइड कर दिया, समझे? ये प्राइस तो मार्केट ने क्या करा, डिसाइड कर दिया। लेकिन आपको जब ये सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है तो आप ये भी पे कर सकते थे, समझे? तो आप विलिंग टू पे यहाँ तक थे, बट आपको पे ये करना पड़ा। तो ये जो सारा सेगमेंट जो है आपका, ये आपके सरप्लस में गया। नेक्स्ट की अगर मैं बात करूं, एक, एक एडिशनल यूनिट की बात करूं, तो उसमें भी तो आपको सेटिस्फेक्शन लेवल ज़्यादा ही मिल रहा है, बट आप पे तो यही कर रहे हो, तो ये वाला पार्ट भी आपका सेटिस्फेक्शन में गया। तो ये सारा का सारा जो पार्ट है आपका, आपका एज अ कंज्यूमर सरप्लस में चला जाएगा। तो ये क्या हो गया, कंज्यूमर सरप्लस हो गया। अब बताइए, अब डायग्राम अच्छे समझ में आया या नहीं आया? अब अगर डायग्राम ही बनाते हैं ना पेपर के अंदर पहले, तो एग्जामिनर उतने थ्योरी पे भी ध्यान भी नहीं देता है। वो वो डायग्राम को देख करके और थ्योरी का वो साइज देख करके आपको मार्क्स देके आगे बढ़ता है। तो ध्यान रखना कि सबसे पहले आप उसको डायग्राम दिखा दो ताकि वो आपकी गलतियां निकालना बंद कर दे। तो पेपर में लिखने का सबसे पहला तरीका यही होता है इकोनॉमिक्स को अटेम्प्ट करने का, ठीक है। अब आप कहोगे सर ये बात तो समझ में आ गया, टेबल के थ्रू समझाओ हमें। चलो टेबल के थ्रू भी समझाते हैं हम आपको। प्राइस रखते हैं किसी कमोडिटी का दस रुपये, दस रुपये, भैया प्राइस तो फिक्स रहेगा, इस बात को आप भी एग्री करते हैं। और सेटिस्फेक्शन हम लेवल रखते हैं एम यू एक्स, जो कि आपको तीस मिला, फिर आपको बीस मिला, फिर पंद्रह मिला, फिर आपको दस मिला। तो आपको पता है कि आप तीस रुपये का सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है in the terms of money है, तो आप तीस रुपये पे कर सकते थे, बट पे दस करना पड़ा, तो आपको कितना मिला यहाँ पर, बीस रुपये आपका क्या हुआ, सरप्लस हुआ, ठीक है। तो आपको अगर 20 का सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है, सेटिस्फेक्शन लेवल होता है ये, और पे 10 करना पड़ रहा है, तो आपको 10 का और यहाँ पर आपको 5 का और यहाँ पर 0। तो मतलब कि क्या है बेसिकली ये सारा का सारा आपका किसमें आ जाता है, ये सरप्लस में आपका सारा का सारा सरप्लस में आ जाता है। 30 और 5 35 का आपका सरप्लस हुआ। मेरी बात समझ में आया नहीं आपको? क्लियर है जी? कोई डाउट? भैया डाउट है तो जरूर पूछें, लेकिन अभी कहानी खत्म नहीं हुई है, क्योंकि कई बार एग्जाम में देखने को ये मिला है, सवाल ये पूछा गया है कंज्यूमर सरप्लस के ऊपर डायरेक्ट अगर शॉर्ट नोट पूछे तो इतना काफी है, कितना काफी है वो देख लीजिएगा जरा। Write short note on consumer surplus, ये पूछ रहा है आपसे, ठीक है। Consumer surplus is an the economic measures of consumer benefit which is calculated by analysing the difference between the what consumer are willing and able to pay for a good और services relative to its market price. जो मैंने आपको डिमांड एंड सप्लाई के थ्रू जो मैंने आपका प्राइस डिसाइड करा है वो क्या है हमारा, वो हमारा मार्केट प्राइस था। मार्केट प्राइस पता है किसे कहते हैं, दिखाया नहीं बना करके मैंने। A consumer surplus occurs when the consumer is willing to pay more for a given product than the current market price. जो करंट मार्केट प्राइस है उससे ज्यादा जो कंज्यूमर पे करने के लिए रेडी है, वो जो अबव वाला पार्ट है वो कंज्यूमर सरप्लस का पार्ट है। याद हो जाएगा जी, क्लियर है। अब यहां पर क्या कह रहा है कि surplus is the difference between the total amount that consumer are willing and able to pay for a good और services and the total amount that they actually do pay. एक ही बात को दो तीन बार लिख रहा है और कुछ नहीं कर रहा है इसमें। Consumer surplus is indicated by the area under the demand curve and the above the market price. Demand curve या फिर डिमांड कर्व बोल दो या एमयू कर्व बोल दो, दोनों बात एक ही होता है। तो डिमांड कर्व और जो मार्केट प्राइस है उससे जो अबव वाला पार्ट है वो कंज्यूमर सरप्लस है। डिमांड कर्व से नीचे या एमयू से नीचे और प्राइस से ऊपर का जो वाला, जो वाला हिस्सा है वो क्या है, वो कंज्यूमर सरप्लस है। ये बात समझ में आपको आई या नहीं आई, बताइए जरा। क्लियर है जी? तो ये सारा सेगमेंट क्या है आपका, ये सारा सेगमेंट आपका एज अ कंज्यूमर, ये सारा सेगमेंट आपका कंज्यूमर सरप्लस है। ये चीज क्लियर हो गई, ठीक है, जो कि किससे उ-, ऊपर है, प्राइस से, मार्केट प्राइस कहेंगे इसको हम, ठीक है ना, सिर्फ प्राइस नहीं मार्केट प्राइस। जो मार्केट प्राइस से क्या है, अबव है, और डिमांड कर्व से क्या है, बिलो है। ये कंज्यूमर सरप्लस है, ठीक है जी। ये वाला सेगमेंट क्या है हमारा, सरप्लस है। क्लियर है जी, कोई डाउट? चलिए फिर आगे बढ़ते हैं।
तो जी थ्योरी लर्न हो जाएगी आपको, कोई दिक्कत तो नहीं। इस बात का भी मैं खासकर ध्यान रख रहा हूँ कि आपको पढ़ने वक्त में ऐसा कुछ सरप्राइज ना मिले जो कि आपको फिर याद ही ना हो। जी देखिएगा, वही चीज़ मुझे बताने की अब ज़रूरत नहीं है कि ये एक तरीके से आपका जो है प्राइस डिसाइड हो रहा है और प्राइस डिसाइड होकर के यहाँ पर कंज्यूमर सरप्लस जो अपर सेगमेंट है, कंज्यूमर सरप्लस है, एरिया जो है अपर सेगमेंट का। अब आप यहाँ पर मुझे मालूम है मेरे डिमांड कर्व को भी आप बड़े ध्यान से देख रहे होंगे कि यार ये पैरेलल टू आपका ये जो है सप्लाई ठीक है, बट सर आप डिमांड कर्व को आप ऐसा क्यों कंसिडर कर रहे हो, इस पर मैं आऊँगा अभी। चलिए देखते हैं, पहले कुछ बातें हो जाएं। यहाँ तक तो इतना ही काफ़ी है कि डायग्राम बना दो और इस नोट को लिख दो, फॉर्मूला को लिख करके उसको आप अंडरलाइन कर दो, दिखाओ फॉर्मूला, डायग्राम दिखाओ। सबसे पहले आपका काम क्या होगा कि आप डायग्राम बनाइए, फॉर्मूला लिखिए, consumer willing and able to pay minus consumer actual pay equals, equals to consumer surplus. उसको आप बॉक्स में डालिए, उसका जो थ्योरी भी आपने पढ़ा उस थ्योरी को नीचे लिख दीजिए, यहीं पर आपके मार्क्स मिल जाते हैं। बट कई बार क्वेश्चन ऐसा भी आ जाता है कि इनइलास्टिक या इलास्टिक या परफेक्ट इनइलास्टिक या परफेक्ट इलास्टिसिटी पर कंज्यूमर सरप्लस कितना होता है। तो अब आपके दिमाग में क्वेश्चन होगा, सर आप ये क्या कह रहे हो, inelastic, elastic, perfect elastic, perfect inelastic. अब सवाल यहां आ चुका है ना हमारा, ठीक है। तो आइए जरा हम इस सवाल को भी समझ लेते हैं। देखिएगा, सबसे पहले आपको ये समझना होगा क्या होता है इलास्टिक इनइलास्टिक, ये किस चीज़ के ऊपर बात की जा रही है। कोई भी कमोडिटी है उसकी अप, अपनी एक डिमांड होती है। अब किसी भी कमोडिटी की अपनी एक डिमांड होगी तो डिमांड कभी कांस्टेंट नहीं रहती है, डिमांड कभी बढ़ भी जाती है और डिमांड कभी घट भी जाती है, डिमांड में मतलब चेंज आता रहता है। अब ये डिमांड में चेंज क्यों आ रहा है अगर आपका सवाल ये है, तो इसके पीछे दो कारण होते हैं। एक तो उसके प्राइस रिस्पॉन्सिबल हो सकता है कि प्राइस इंक्रीज हुई हो तो डिमांड कम हो गई है, या प्राइस कम हुई तो डिमांड ज़्यादा हो गई है। दूसरा कोई अदर चीज़ें भी रिस्पॉन्सिबल हो सकती है, जैसे कि मौसम में चेंज आ रहा है तो वूलन की डिमांड बढ़ जाएगी, है ना, विंटर आ रहा है तो वो अलग चीज़ है, वो अदर फैक्टर है। खैर आपको यहाँ पर अदर फैक्टर के बारे में कुछ भी नहीं सोचना, अजम्पशन ले लीजिए अदर फैक्टर में कोई चेंज नहीं आ रहा है, डिमांड में जो भी चेंज आ रहा है इसकी खुद की प्राइस रिस्पॉन्सिबल है। तो ठीक है, एक कम्युनिटी है उसके प्राइस में चेंज आ रहा है, प्राइस एंड डिमांड, अगर प्राइस बढ़ गया तो डिमांड कम हुआ और प्राइस कम हुआ तो डिमांड बढ़ गया। तो जो डिमांड में आप चेंज देख रहे हैं, चेंज देख रहे हो ना, इस चेंज को आप जो है अलग-अलग तरीके से आप बोल सकते हो। इस चेंज के दो तरीके के नेचर होते हैं, इस चेंज के दो नेचर होते हैं। एक नेचर वो जिसमें कि चेंज का एक तरीके से कम होना, चेंज का ना होना, बात समझे। एग्जाम्पल के लिए आप कोई क्या करें, आप कोई लोहे की रॉड ले लो, ठीक है, लोहे की रॉड को में क्या फ्लेक्सिबिलिटी रहेगी, कम रहेगी ना, या फिर नहीं रहेगी फ्लेक्सिबिलिटी। और एक आप ले लो रबड़, एक रबड़ ले लो आप, ठीक है, इसकी फ्लेक्सिबिलिटी कितनी रहेगी, ज्यादा रहेगी। तो जब फ्लेक्सिबिलिटी रहती है कम, जब कम फ्लेक्सिबल है तो उसी को हम बोलते हैं इनइलास्टिक।
ठीक है, और जब फ्लेक्सिबिलिटी ज्यादा होती है तो हम उसको बोलते हैं इलास्टिक। तो मेरा कहने का मतलब है मैं किस चीज की फ्लेक्सिबिलिटी की बात कर रहा हूं, यहां पर डिमांड की फ्लेक्सिबिलिटी की बात कर रहा हूं। ये प्राइस में चेंज आने के रिस्पेक्ट में डिमांड में मैं आपसे यहां पर आ, क्या कह रहा हूं कि प्राइस में चेंज आने के बाद डिमांड में भी चेंजेस देखने को मिलेंगे। अब जो डिमांड में आपको चेंजेस देखने को मिलेंगे, तो अगर डिमांड में आपको फ्लेक्सिबिलिटी ज़्यादा देखने को मिल रही है, डिमांड में अगर आपको चेंजेस ज़्यादा देखने को मिल रही है, तो इसको आप क्या बोलोगे? इसको आप बोलोगे इलास्टिसिटी डिमांड। ठीक है, इसमें फ्लेक्सिबिलिटी है। और डिमांड में कम चेंज देखने को आपको मिल रहा है तो इसको क्या बोलोगे आप? इनइलास्टिक। तो इनइलास्टिक का मतलब होता है डिमांड में कम चेंज आना, और इलास्टिक का मतलब होता है डिमांड में ज़्यादा चेंज आना। तो अगर इनइलास्टिक की भी दो डिग्री होती है, दो कैटेगरी होती है इनइलास्टिक की, तो इनइलास्टिक हो गया। एक और होता है, एक होता है परफेक्ट इनइलास्टिक, परफेक्ट बाकी यही रहेगा इनइलास्टिक। अब बताइए परफेक्ट इलास्टिक, इनइलास्टिक और परफेक्ट इनइलास्टिक में डिफरेंशिएट कर पा रहे हो क्या है? एक तो इसका मतलब होता है कम चेंज आएगा, इसका मतलब होता है चेंज आएगा ही नहीं, समझे? एक होता है इनइलास्टिक, चेंजेस कम आएंगे डिमांड में, और परफेक्ट इनइलास्टिक पूरी तरीके से इनइलास्टिक है, इसका मतलब हो गया कि इसमें चेंज आएगा ही नहीं, ठीक है। और एक होता है इलास्टिक जिसमें चेंजेस आता है, और एक होता है परफेक्ट इलास्टिक जिसकी डिमांड में बहुत ज़्यादा चेंजेस आते हैं। अब आप कहोगे सर ऐसा कैसे? तो बेसिकली मैंने कितने टाइप्स की डिमांड बता दी। डिमांड कितने तरीके होते हैं? चार तरीके होती है। कुछ गुड्स का नेचर ऐसा होता है कि उसकी डिमांड जो है परफेक्ट इलास्टिक होती है। अब आप कहोगे सर मुझे समझ में कुछ एग्जाम्पल से बताओ कैसे होते हैं। देखिएगा आपके सामने ये एक गुड्स है, देख रहे हो क्या है वो, लिख लिख भी दिया है मैंने, ठीक है ना। क्या है ये? सॉल्ट है, ठीक है भैया। इसकी प्राइस की बात करते हैं और इस सॉल्ट की डिमांड की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है जी। अगर मैं इसके प्राइस में चेंज करूंगा, अच्छा खासा प्राइस बढ़ा दिया, बताओ सॉल्ट की डिमांड कितनी कम होगी? वही रहेगी, सॉल्ट की डिमांड वही रहेगी जो अभी हम कंज्यूम कर रहे हैं इस टाइम पे करंट में, या फिर सब्जी में हम थोड़ा नमक डालना कम कर देंगे? बताओ। बिल्कुल नहीं। तो डिमांड में कोई चेंज आया? नहीं। चलिए प्राइस बिल्कुल सस्ता कर देते हैं, एक रुपए किलो कर देते हैं नमक को। आप बताओ क्या हम पुड़िया में नमक लेके घूमेंगे? बात बात पे उसको टेस्ट करते रहेंगे? बोलता बताइए। तो मतलब कि प्राइस अगर इंक्रीज हो रहा है, हाँ जी देखिए जरा, तो बताइए जरा, प्राइस बढ़ने से डिमांड कम होगी भैया? प्राइस कम डिमांड बढ़ेगी? डिमांड में कोई चेंज आ रहा है? कोई चेंज नहीं आ रहा है। एग्जाम्पल लेते हैं मेडिसिन। बताइए जरा, प्राइस अगर बढ़ जाए तो डिमांड कम होगी? नहीं होगी। अब प्राइस कम हो जाए तो ऐसा होगा हम कफ सिरप लेके जेब में घूम रहे हैं, हम कोल्ड ड्रिंक की तरह उसको पी रहे हैं खड़े होकर के, ऐसा होगा? बिल्कुल नहीं होगा। तो मतलब इनके प्राइस में कितना भी चेंज कर लो आप, कितना बढ़ा लो तो कम नहीं होगा, कितना भी कम कर लो ज़्यादा नहीं होगा। तो इसका मतलब क्या है कि इसके डिमांड में कोई चेंज आ ही नहीं रहा भैया, पत्थर के बराबर है। तो इसको कहते हैं परफेक्ट इनइलास्टिक बोलते हैं। समझे या नहीं समझे? क्लियर है? पहले आपको समझ में आया कि परफेक्ट इनइलास्टिक क्या होता है? ये बात समझ में आया आपको? परफेक्ट इनइलास्टिक क्लियर है? अब एक बात भी ध्यान रखना, जब ये परफेक्ट इनइलास्टिक है ना, और एग्जाम्पल के लिए मैं आपको इसका एग्जाम्पल लूंगा एक वाटर भी। अच्छा वाटर तो अगर हटा, हटा दें क्योंकि उसका कहीं ना कहीं हम अदर यूजेस कम कर देंगे, है ना, ये तो परफेक्ट इनइलास्टिक एग्जाम्पल है। अब एक बात बताइए, आप इन चीज़ों के लिए आप कितना पे कर सकते हो दवाई के लिए? मतलब कि जैसे कि अगर मेरी हैसियत हज़ार रुपये की है तो मैं एक, एक कैप्सूल के लिए, अब मुझे नीड है इसकी, मैं हज़ार रुपये पे कर सकता हूँ। किसी की हैसियत मान लीजिए अंबानी जी हैं, वो उनकी हैसियत हज़ार करोड़ रुपए की है और उनको इसकी नीड है, और उनको इसकी नीड है तो वो इसके लिए हज़ार करोड़ रुपए भी पे कर सकते हैं। कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं? क्लियर है? लेकिन इसके, इसके रेट है दो रुपये एक कैप्सूल के, तो एक कैप्सूल दो रुपये का है, बट कंज्यूमर कितना भी पे कर सकता है इसके लिए, ये ऐसी चीज है। तो इसलिए इसका जो कंज्यूमर सरप्लस की वैल्यू ना नॉट डिफाइंड हो सकती होती है, इन्फिनिटी कह नहीं सकते कि कंज्यूमर कहां तक पे कर सकता है इसके लिए। सरप्लस, कंज्यूमर सरप्लस कितना होगा, सवाल यह है। कंज्यूमर सरप्लस कितना होगा इसका बताइए। रेट तो पता ही है कि भैया इसका क्या है, पांच रुपए दस रुपए का पत्ता है, लेकिन कंज्यूमर इसके लिए कितना पे कर सकता है, अपने अपने हैसियत के हिसाब से अलग अलग अमाउंट पे कर सकता है। तो भैया उसका कोई डेटा नहीं है ना, तो मतलब कि क्या है ये नॉट डिफाइंड, कितना भी ज्यादा इन्फिनिटी मतलब कि अनंत तक कितना भी ज्यादा पे किया जा सकता है। इसलिए जब आपके डिमांड का नेचर परफेक्ट इनइलास्टिक होता है ना, जब आप एक ऐसे गुड्स की बात कर रहे हैं जो कि जिसका नेचर परफेक्ट इनइलास्टिक होता है, उस केस में कंज्यूमर का सरप्लस तो भैया इन्फिनिटी है। मुझे दो रुपए का एक ये टैबलेट मिल गया, मुझे इसकी जरूरत थी, तो मेरा कितना सरप्लस हुआ? मेरा तो सरप्लस अनंत तक हुआ है, इन्फिनिटी तक हुआ है भैया। मैं अपना घर बेच के भी ले लेता अगर मुझे नहीं मिलता तो। समझे नहीं समझे आप? क्लियर है ये? तो जो चीज परफेक्ट इनइलास्टिक है वहां पर आपको आपने एक्चुअल पे करा, बट आप रेडी कितना थे पे करने के लिए, उसकी कोई लिमिट नहीं है। तो इसका जो गैप आएगा वो उसकी भी कोई भी लिमिट नहीं है। तो ये क्या हो गया, नॉट डिफाइंड इन्फिनिटी। ठीक है भैया, ये बात समझ में आपको आया? एक अहम बात समझा रहा हूं काफी आसान तरीके से, उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ रहा होगा। तो जब परफेक्ट इनइलास्टिक कमोडिटी होती है, हर कमोडिटी का अपना अलग स्वभाव है, अलग नेचर है, सभी कैटेगरी को आप एक तराजू में नहीं तोल सकते हो, सभी कमोडिटी को। तो जिसकी डिमांड का नेचर परफेक्ट इनइलास्टिक होता है उस केस में तो भैया आप उसका कंज्यूमर सरप्लस बोलोगे इन्फिनिटी। ठीक है, क्लियर है? और अब इसमें डिमांड कर्व कैसा बनता है, सवाल ये भी है, तो वो भी देख लेते हैं। देखिएगा डिमांड कर्व आप किस तरीके से बन सकता है, ये एक्स एक्सिस है, ठीक है, क्वांटिटी है एंड प्राइस है। कभी भी परफेक्ट इनइलास्टिक को, परफेक्ट इनइलास्टिक को मैं इसकी बात कर रहा हूं, तो इसका जो डिमांड कर्व है वो कैसा होगा, पैरेलल टू वाई एक्सिस, ये होता है डिमांड कर्व। अब बोलोगे सर ऐसा क्यों होता है इसका डिमांड कर्व? सर प्राइस बढ़ा के देख लो, क्वांटिटी कम हुई, चलिए प्राइस कम करके देख लो, क्वांटिटी बढ़ी, प्राइस में कितना भी चेंज कर लो क्वांटिटी वही की वही रही। समझे ही नहीं समझे? क्लियर है? और वैसे भी इसको याद करने का तरीका क्या है, जिसमें कोई चेंज नहीं आता ना, कितना भी कुछ बोल लो जो ढीठ प्रकार का है वो हमेशा ऐसे रहेगा, अकड़ करके रहेगा, नहीं रहेगा, है चलता भी ऐसे तन करके। तो परफेक्ट इलास्टिक में कोई चेंज ही नहीं आता है, मतलब कैसे रहेगा वो, ऐसे ही रहेगा, vertical parallel to Y axis. Clear है जी, समझ में आ गया? तो मैंने इसका डायग्राम भी बता दिया, सबको बता दिया। अब इस केस इसमें जो है कंज्यूमर सरप्लस की अगर मैं बात कर दूं कितना सरप्लस हुआ, अब मैं डायग्राम से प्रूफ करूंगा भैया, ऐसे नहीं है कि मैं ऐसे बता के चला गया। प्राइस जो मार्केट डिसाइड तो करेगी भैया प्राइस अपना ही, तो प्राइस से अबव और डिमांड तक कितना सरप्लस होगा बताओ, कितना होगा भैया? कहीं बैंड हो रहा है ये? तो यही तो मैं कह रहा हूं कि भैया इन्फिनिटी तक कंज्यूमर सरप्लस होता है। समझे ही नहीं समझे? कंज्यूमर तो कितना भी पे कर सकता है इसके लिए, भाई मेरी बात समझे? क्लियर है? तो ये कोई एरिया तो इसका आ ही नहीं रहा है, समझे ही नहीं समझे आप? क्लियर है ना? तो ये जो एरिया है हमारा, ये क्या है, ये एरिया कंज्यूमर सरप्लस है और जो कि इन्फिनिटी है। समझे या नहीं समझे? क्लियर है? कोई डाउट? तो अब आप इस केस में डायग्राम भी बना सकते हो। किस केस में? परफेक्ट इनइलास्टिक के केस में अगर आपसे बोल दे कंज्यूमर सरप्लस बताओ, तो आप बताओगे कि भैया ये इन्फिनिटी होता है। आप परफेक्ट इनइलास्टिक के बारे में बता सकते हो कि प्राइस में चेंज आने के रिस्पेक्ट में डिमांड में कोई चेंज नहीं आता है, मतलब बहुत नेसेसरी एंड कंपलसरी कमोडिटी होती है। एग्जाम्पल लिख सकते हो आपकी सॉल्ट है, मेडिसिन है, इसमें भले ही वो मार्केट हमसे मार्केट प्राइस में कितना भी हमें हमसे वो चार्ज कर रहे हो, लेकिन विलिंग टू पे तो हम कुछ भी इसके लिए पे कर सकते हैं।
तो हमारे सरप्लस में तो कुछ भी आ सकता है, नहीं तो आपको यकीन नहीं तो डायग्राम में देख सकते हैं आप कि ये आपका डिमांड कर्व परफेक्ट इनइलास्टिक का तो बनेगा, क्यों बनेगा बताया मैंने, प्राइस मार्केट ये तय करेगी, ऐसा क्यों होगा ये बताया मैंने, ऊपर का ऐसा सरप्लस तो कोई डिसाइड थोड़ी हुआ कहाँ तक जाएगा ये, समझे, क्लियर है जी। और एक क्या होता है, एक होता है परफेक्ट इनइलास्टिक का मतलब समझ में आया आपको, एक होता है इनइलास्टिक। इनइलास्टिक का मतलब समझते हैं हम क्या होता है। इतनी सारी बातें बता रहा हूँ, जो लिखा हुआ है कंटेंट वो बहुत कम लिखा हुआ है, मैं ये नहीं कह रहा कि कम लिखा हुआ है मार्क्स नहीं मिलेगा, बहुत ज़्यादा लिखा हुआ है, लेकिन जो मैं आपको समझाऊंगा वो ज़्यादा, उससे ज़्यादा बताऊंगा मैं आपको। और बच्चे बार बार एक क्वारी कर रहे हैं कि सर क्या लें क्या लें क्या लें, तो यहाँ पर, अ, कंटेंट में सर पीडीएफ पढ़ो, जो मैं आपको पीडीएफ दे रहा हूँ, और कुछ पढ़ने की कोई भी नीड आपको नहीं है, पहली चीज़। दूसरी बात कि जब डायग्राम मैं बना रहा हूँ तो मैं किसी भी पॉइंट को कोई डिजिट नहीं रख रहा हूँ, इसको कहते हैं फ्री हैंड डायग्राम। तो आपको कोई पॉइंट कोई डिजिट को बताने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है पेपर में, कहीं आप स्केल लेकर के एक एक सेंटीमीटर मेजर कर रहे हो, उसकी कोई भी जरूरत नहीं है, फ्री हैंड डायग्राम ही बनेगा, आपको कॉन्सेप्ट एक्सप्रेस करना है बस, समझे। तो चलिए हम किस पे थे, इनइलास्टिक पे थे। तो इनइलास्टिक का मतलब क्या है, दोनों एक ही है परफेक्ट इनइलास्टिक या अलग अलग है? इनइलास्टिक मतलब है डिमांड में चेंज तो आएगा बस कम आएगा, आएगा चेंज कम आएगा। प्राइस एंड डिमांड, भैया प्राइस ये बढ़ा, डिमांड में थोड़ा सा चेंज दिख गया, प्राइस ये कम आया, डिमांड हल्का सा बढ़ गया, समझे नहीं समझे? तो प्राइस में जो चेंज आ रहा है डिमांड में भी आ रहा है, बट डिमांड में प्राइस के रिस्पेक्ट में कम चेंज आ रहा है, हल्का फुल्का चेंज आ गया तो आ गया। वो क्या होता है, वो इनइलास्टिक होता है। कैसे? जैसे मान लीजिए कि वेजिटेबल हो गया, फूड हो गया, खाना हो गया, सब्जियों के मैं बताऊं अगर प्याज की कीमतें कितनी बढ़ चढ़ जाती हैं, कई बार तीस चालीस रुपए किलो वाला प्याज दो सौ रुपये तक पहुंच जाता है, बीस वाला अगर दो सौ रुपये तक पहुंच गया तो दस गुना बढ़ गया, हजार परसेंट हो गया है, नौ सौ परसेंट का इंक्रीमेंट हुआ है, कितना जबरदस्त इंक्रीमेंट हुआ है प्राइस में, समझ रहे हैं? लेकिन क्या हम बिल्कुल प्राइस बंद जो है प्याज बंद कर देते हैं? अनियन होता है कि कंजम्पशन कम कर देते हैं, सब्जी तक इसको रखते हैं, बाकी सलाद में हम खीरा वगैरह यूज़ करने लग जाते हैं, या मार्केट में दुकानदार खीरा वगैरह यूज़ करने लग जाता है, डिमांड कम होती है, मैं एक्सेप्ट करता हूँ, बट इसका मतलब ये नहीं कि डिमांड बिल्कुल ही कम हो जाती है। घर में जहाँ एक किलो प्याज आता था तो वहाँ तीन पाव आएगा, बट आएगा जरूर प्याज, तो डिमांड में कम होगा। तो ऐसी चीज़ें जिसकी डिमांड जो है, जो कहीं ना कहीं लोगों के लिए नेसेसरी है, जो तो ये तो कंपलसरी है भैया, ये हो गया नेसेसरी, जो नेसेसरी है उसकी डिमांड का नेचर जनरली कैसा मिलता है, इनइलास्टिक मिलता है। बुक्स भी इसका एक, एक एग्जाम्पल है, ठीक है ना। अगर आपके रजिस्टर के प्राइस डबल हो जाता है तो इसका मतलब ये नहीं कि आप रजिस्टर लोगे ही नहीं। हाँ वो अलग बात है कि तीन रजिस्टर वाला काम दो रजिस्टर में करने की कोशिश करोगे, स्पेस बचाओगे, वेस्टेज को कम करोगे, डिमांड तो कम हो, हो ही जाएगी, बट ये नहीं कि डिमांड प्राइस के रिस्पेक्ट में ज़्यादा कम हो जाएगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा, क्योंकि आपके लिए नेसेसरी चीज़ है, समझे। इसके डिमांड कर्व की मैं बात कर लेता हूँ कैसा रहेगा।
वैसे कंज्यूमर सरप्लस यहाँ भी ज़्यादा रहने वाला है, क्योंकि कंज्यूमर के लिए ये नेसेसरी है। कंज्यूमर ऐसी चीज़ों के लिए ज़्यादा पे करने के लिए हमेशा रेडी रहेगा, रहता है। पर कंज्यूमर से चार्ज इतना कम, अब देखिएगा, अब आलू दस रुपये किलो मिल रहा है, खुद दिल से अपने पूछो, सौ रुपये किलो भी मिलता तो आप लेते, तो इसमें सरप्लस ज़्यादा होता है कंज्यूमर को। समझे ही नहीं समझे? वेजिटेबल, एक घर में राशन अगर आप डलवाएंगे, अगर पांच परिवार है तो दस हज़ार रुपये का राशन डल जाएगा, बारह तेरह हज़ार रुपये में आपका सब्जी भी आ जाएगी, है ना। और आपकी तनख्वाह लाख रुपए है। मैं अदर एक्सपेंस की बात नहीं कर रहा, एंटरटेनमेंट वगैरह की बात मैं नहीं कर रहा कि आप मूवी देखने जा रहे हैं बाहर कितना एक्सपेंस कर रहे हैं, कितने महंगे रेस्टोरेंट में जा रहे हैं, मैं उसकी बात कर ही नहीं रहा, तब कितने लग्जूरियस जा रहे हैं। मैं कह रहा हूँ बेसिक अपनी नीड को पूरा करने के लिए अच्छे से जो फल जो सब्जियां आप खाते हैं बाहर से, वही सब्जी अगर आप मार्केट से लाते हैं, वही अनाज अगर आप खाते हैं तो आपको पंद्रह हज़ार में पांच परिवार आपका चल जाएगा। आपको तनख्वाह एक लाख रुपए है, तो भैया अगर वो अस्सी हज़ार रुपये में चलता तो मैं अस्सी हज़ार रुपये भी देता, लेकिन क्या करें भैया, मार्केट डिमांड एंड सप्लाई की वजह से प्राइस सेट ही पंद्रह हज़ार रुपये हुआ है, तो इसमें मेरा सरप्लस कितना ज़्यादा हो रहा है, समझ में आया नहीं है आपको? जितना आपका घर का खाने पे राशन में खर्चा नहीं होता ना, उससे ज़्यादा फालतू चीज़ों पर खर्चा होता है। मानते नहीं मानते चीज़ों को? क्लियर है ना? तो यहाँ पर क्या हुआ है, ऐसी चीज़ों का जो है ना सरप्लस हमेशा कंज्यूमर के पास में ज़्यादा ही रहता है। कंज्यूमर ऑलवेज हाई लेवल तक पे कर सकता है, पर कंज्यूमर से चार्ज लो लेवल करता है, तो जो बाकी जो सेगमेंट है वो सारा का सारा उसके सरप्लस में आ जाता है। समझे इस बात को? क्लियर है? कैसे मैं इसको जरा दिखाता हूँ बना करके। पहले आइए मैं इसका डायग्राम बना देता हूँ कि डायग्राम क्या होगा। वाई, ओ और एक्स एक्सिस, ठीक है जी। इसका डायग्राम भी भैया ये भी तो है थोड़ा जिद्दी, क्योंकि ये भी कह रहा है मैं ज़्यादा चेंज नहीं होऊंगा, तो इसको भी आप वर्टिकली बनाओगे, थोड़ा स्टीपर बनाओगे, ऐसे थोड़ा स्टीपर, बिल्कुल नहीं, थोड़ा स्टीपर। क्यों ऐसा बनाए, बनाने जा रहा है वो भी मैं प्रूफ कर देता हूँ। डिमांड कर्व है, देखिएगा ये प्राइस है, प्राइस में चेंज, ये डिमांड है, ठीक है। प्राइस में चेंज कर रहा हूं मैं, ये प्राइस एकदम से कम कर दिया, डिमांड क्या हो जाएगा, बढ़ेगा नहीं बढ़ेगा? तो देखिए प्राइस कितना कम हुआ, डिमांड कितना बढ़ा, तो प्राइस रिस्पेक्टिव डिमांड में चेंज कम आ रहा है ना, आ रहा है ना कम, प्राइस इतना कम करा, डिमांड इतना से बढ़ा, तो इसे क्या बोलेंगे हम, इनइलास्टिक बोलेंगे, समझे? क्लियर है? और चलिए बात करते हैं कि कंज्यूमर एक्चुअल टू पे, ये थोड़ा ऊपर जाके मिलेगा ना इस एक्सिस से, क्योंकि अगर वर्टिकल है तो कहाँ जाके मिलेगा, ग्राफ पे, थोड़ा ऊपर जाके मिलेगा ना ये ग्राफ पे, तो सरप्लस कितना होगा? अगर मान लो मार्केट प्राइस ये डिसाइड हो गया तो सरप्लस कितना हुआ, ज्यादा हुआ ही नहीं हुआ? जितना वर्टिकल होगा उतना जाके ऊपर मिलेगा ये, तो कंज्यूमर सरप्लस ज्यादा होगा। ये तो मैं थ्योरी में ही प्रूव कर रहा हूं कि इन चीजों का कंज्यूमर सरप्लस ज्यादा होता है, इस बात को मैं ग्राफ से भी प्रूव कर रहा हूं, समझे या नहीं समझे भैया, समझे बताइए, क्लियर है? अब मैं एक ऐसे गुड्स के बारे में बात कर रहा हूं जो कि परफेक्ट इलास्टिक इलास्टिसिटी है, परफेक्ट इलास्टिसिटी, परफेक्ट इलास्टिसिटी, ये वो चीजें होती हैं। इलास्टिसिटी मतलब होता है कि भैया प्राइस में चेंज नहीं भी आ रहा है ना तब भी डिमांड अपने आप अप्स एंड डाउन हो रहा है, ठीक है ना। परफेक्ट इलास्टिसिटी, इसकी डिमांड में बहुत ज़्यादा चेंजेस देखने को मिलते हैं। ये वो तरह की चीज़ें होती हैं जो हमारे लिए नेसेसरी वगैरह नहीं होती है, बस एम वाली बात होती है, समझे नहीं समझे? जो आपके लिए नेसेसरी बिल्कुल भी नहीं है, वो गुड्स आपके लिए उसकी डिमांड जो है परफेक्ट इलास्टिसिटी रहती है। मिल जाए तो ठीक है भैया, नहीं मिले तो कोई बात नहीं। जो ये होता है ना कई बार फ्री आने वाली चीज़ें गिफ्ट में आ जाती हैं, फ्री आ जाती हैं, एक चीज़ लो तो वो फ्री मिल जाए आपको, उस टाइप की चीज़ें होती हैं कि आपको उससे कोई डिमांड तो वैसे भी नहीं है, तो वैसे आपके पे करने की इच्छा भी क्या रहेगी, मरी हुई इच्छा रहेगी। समझे ही नहीं समझे? क्लियर? आप खुद इस ऐसी चीज़ों के लिए पे, जो चीज़ आपके लिए नेसेसरी है ही नहीं, आप क्या पे करना चाहेंगे उसके लिए बताइए। मैं इस समय आपको जो है, इस समय आपकी क्लास को मैथ्स पढ़ा रहा हूँ, आपकी मैथ्स पढ़ने की इच्छा ही नहीं है क्योंकि आपके सिलेबस में है ही नहीं, तो क्या पे करोगे? दो रुपये भी कोर्स का प्राइस रखूँगा तब भी आप नहीं लोगे, मानते हो इस चीज को? तो इसमें तो आपके विलिंग टू पे ऑलरेडी कम रहता है, ये या कम क्या रहता है, इसमें तो आपका विलिंग टू पे नहीं रहता ही नहीं है, समझे नहीं समझे? क्लियर है? तो यहाँ पे एक तरीके से जीरो सरप्लस में आप जाते हैं, आपका सरप्लस होता ही नहीं है इस केस में। क्लियर है जी, समझे? तो आपका परफेक्ट इलास्टिसिटी में जो है सरप्लस एज अ कंज्यूमर का क्या होता है, जीरो होता है। डायग्राम कैसा बनेगा परफेक्ट इलास्टिसिटी का? Origin, Y axis, X axis, price, quantity, ये रहेगा आपका क्या, डिमांड कर्व। क्यों भैया? प्राइस आपके पास में, सॉरी हाँ, डिमांड कर्व इसका ये रहेगा। क्यों? प्राइस तो आपका फिक्स है, उसी प्राइस, सेम प्राइस पर डिमांड कम भी हो जाएगी, डिमांड ज़्यादा भी हो जाएगी, ज़्यादा फ्लेक्सिबल है ना। तो ये आपका डायग्राम बनेगा और यहाँ पर आपका प्राइस भी यही रहेगा, डिमांड भी रहेगा, इनमें कोई गैप ही नहीं है, तो कंज्यूमर सरप्लस क्या रहेगा, जीरो रहेगा। समझे इस चीज़ को? और जहाँ इलास्टिक है, इलास्टिक का मतलब क्या हुआ? हाँ, डिमांड में चेंज आएगा। इलास्टिक का मतलब क्या हुआ? डिमांड में चेंजेस आएँगे। प्राइस में जितना चेंज आ रहा है डिमांड में उससे ज़्यादा चेंज देखने को मिलेगा। प्राइस जितना कम हुआ डिमांड उससे ज़्यादा बढ़ता हुआ नजर आया, इसको बोलते हैं इलास्टिक। जैसे मिठाई हो गई, स्वीट्स हो गई, लग्जूरियस गुड्स हो गई। अब क्या है कि भैया मिठाई तो सब त्योहारों पे ही खाते हैं, है ना। पिछली बार राखी पे खाई थी आप लोगों ने, याद होगा आपको। अगली बार आप जो है दिवाली पे खाओगे, फिर उसके बाद अगली बार आप फिर राखी पे खाओगे, फिर दिवाली पे खाओगे। भैया नेसेसरी है ही नहीं तो क्यों हम डेली खाएँ। तो ऐसी चीज़ों के प्राइस अगर थोड़ा सा इंक्रीज हो जाए तो हम हाँ जोड़ते हैं भैया हमें नहीं लेनी मिठाई, है ना। लेकिन अगर इनकी प्राइस डाउन हो जाए तो देखिए फिर हमारे शौक देखिए खाने के बाद कुछ मीठा हो जाए, तो प्राइस अगर हल्का सा बढ़ जाए तो डिमांड एकदम से कम, और प्राइस हल्का सा कम हो जाए तो डिमांड बढ़ भी जाता है, तो डिमांड ज़्यादा फ्लक्चुएट होती है, तो इसको हम क्या बोलते हैं? इलास्टिक। समझे जी, क्लियर है? तो यहाँ पर इसका डायग्राम कैसे बनता है इलास्टिक का? इलास्टिक के डायग्राम की अगर मैं बात करूँ, ये ओरिजिन है, ये वाई एक्सिस है और ये हमारे पास में क्या एक्स एक्सिस है। ये फ्लैटर होता है, ठीक है, डिमांड कर्व फ्लैटर। अब मार्केट अपनी एक प्राइस डिसाइड जरूर करेगी, मार्केट अपनी एक प्राइस जरूर डिसाइड करेगी, ये मार्केट प्राइस है, ठीक है, ये डिमांड कर्व है। अब बताइए प्राइस से अब अब डिमांड कर्व कितना सेगमेंट है? कम है ना, तो इसमें सरप्लस क्या होता है, कम होता है या नहीं होता है? बताइए, इसमें क्या होता है सरप्लस? अगर ये थोड़ा सा ये फ्लैटर है, ऐसा क्यों बना आपको पता है? फ्लैटर क्यों बना? प्राइस बढ़ाऊं, देखो डिमांड ज़्यादा चेंज आया नहीं आया। प्राइस कम करूं, देखो प्राइस हल्का सा कम करा, डिमांड ज़्यादा बढ़ा या नहीं बढ़ा, बताइए जरा मुझे, है ना? मेरी बात समझ रहे हो आप? ये फ्लैटर क्यों बन रहा है ये पता लगा ही लगा आपको? क्योंकि प्राइस में जितना चेंज आ रहा है डिमांड में उसके रिस्पेक्ट में ज़्यादा चेंज आएगा, उसके लिए मुझे फ्लैटर बनाना पड़ेगा। और जब फ्लैटर मैं बना रहा हूं तो आप देखिएगा फ्लैटर बनाने से ये मेरा यहीं पर वाइंड हो जाएगा, बंद हो जाएगा। तो कंज्यूमर सरप्लस का एरिया कितना है, कम। अगर यही चीज़ थोड़ा वर्टिकल होता तो सरप्लस और जाता ही जाता। और वर्टिकल होता किस केस में? इनइलास्टिक। तो इनइलास्टिक में कंज्यूमर सरप्लस ज़्यादा होता है, ये मैंने कहा था, है ना। और आपका थोड़ा सा हॉरिजॉन्टल किस केस में होता है? इलास्टिक में। तो इलास्टिक में कंज्यूमर सरप्लस कम होता है। मैंने वैसे भी बताया एग्जांपल ले लेकर के क्यों ज़्यादा होता है क्यों कम होता है। मेरी बात समझे नहीं समझे आप? और मैंने डायग्राम के थ्रू भी इसको प्रूफ किया है। ये बात समझ में आपको आई या नहीं आई? क्लियर है? अब बस क्या है आपके सामने, ये एक बात कह रहा है, क्या कह रहा है? Consumer surplus is affected by the elasticity of a demand curve. Demand curve के इलास्टिसिटी से भी कंज्यूमर सरप्लस इफेक्ट होता है। अगर वो, अगर वो परफेक्ट इनइलास्टिक हुआ तो कंज्यूमर सरप्लस इन्फिनिटी होगा, अगर वो परफेक्ट इलास्टिसिटी हुआ तो कंज्यूमर सरप्लस जीरो होगा, अगर वो इनइलास्टिक हुआ कंज्यूमर सरप्लस ज्यादा होगा, इलास्टिक होगा कंज्यूमर सरप्लस कम होगा। समझे? क्लियर है? कुल मिलाकर एक बात ध्यान रखिएगा, इनइलास्टिक होती है नेसेसरी चीज और इलास्टिक होती है ऐसे ही शौकीन, शौकिया चीज। तो जो नेसेसरी होता है उसके लिए आप ज़्यादा पे करने के लिए रेडी होंगे, जो नेसेसरी होगा। तो इसलिए इनइलास्टिक के लिए ज़्यादा पे करने के लिए रेडी होंगे तो गैप भी ज़्यादा होगा, कंज्यूमर सरप्लस भी ज़्यादा होगा। शौकिया चीज़ों के लिए कोई खास ज़्यादा पे करने के लिए रेडी नहीं होंगे, तो इसलिए इसका जो है पे, पेमेंट कम करने के लिए रेडी है तो गैप भी कम होगा, कंज्यूमर सरप्लस भी कम होगा। शौकी की बात।
जो पूरी तरीके से परफेक्ट इनइलास्टिक है वो पूरी तरीके से सरप्लस होगा, मतलब कि इन्फिनिटी। जो इनइलास्टिक है ज्यादा होगा, परफेक्ट इलास्टिसिटी है जीरो ही होगा। समझे नहीं समझे? डायग्राम याद रहेगा। जो थोड़ा जिद्दी प्रकार का है ना, भैया मैं चेंज बिल्कुल नहीं होऊँगा, ऐसे मैं चेंज होऊँगा थोड़ा बहुत होऊँगा हल्का सा बस। जो कहता है भैया मैं, मैं बिल्कुल ही चेंज हो जाऊँगा, प्राइस में चेंज आए ना आए, वो लेट रहता है, पैरेलल टू एक्स एक्सिस। जो कहता है मेरे ज़्यादा चेंजेस आता है, फ्लैटर। समझे नहीं समझे आप? क्लियर है जी? कोई डाउट? तो ये वही बात कह रहा है, when first case, when the demand for a good for a service is a perfect elastic, consumer surplus is zero. समझ में आया? क्लियर है? Because the price that people pay matches exactly what they are willing to pay. In a contrast, when the demand is perfectly inelastic, consumer surplus is infinity. समझ में आया सेकंड केस में? क्लियर है जी? कोई डाउट है तो प्लीज पूछ लीजिए। तो अब हमारे पास में वही डायग्राम हो गया। परफेक्ट इनइलास्टिक के केस में आपको पता है डिमांड कर्व कैसा बनता है, और आपको पता है कि प्राइस मार्केट ने ये डिसाइड करा तो ऊपर वाला सरप्लस आपको चलते रहिए, दोनों पैरेलली चलता रहेगा, कभी खत्म नहीं होगा। इसलिए इसमें बताया मैंने आपको इन्फिनिटी, ठीक है। और अगर मैं बात करूँ यहाँ पर, ये थोड़ा कैसा फ्लैटर है, स्टीपर है? स्टीपर है तो इन इनइलास्टिक होगा या इलास्टिक होगा? जिद्दी की तरह जिद खड़ा है, एरोगेंट दिख रहा है ना इसके अंदर, तो कैसा होगा? इनइलास्टिक। तो इनइलास्टिक होगा, तो low inelastic means the high level of consumer surplus, है ना? बता रहे नहीं बता रहे? इसका मतलब क्या हुआ? High level of consumer surplus. और ये थोड़ा फ्लैटर है डिमांड कर्व, तो कैसा होगा? इलास्टिक। तो इलास्टिक में देखिए low level of consumer surplus है या नहीं है? बताइए भैया, डायग्राम समझ में आया नहीं आया? हाँ या ना करो भाई। भैया आप, आप सबको बताना जा जा करके कि ये वहम कोई ना पाले कि भैया जो आपने ग्यारहवीं बारहवीं में इकोनॉमिक्स पढ़ी है वैसी इकोनॉमिक्स है, कहाँ पढ़ा आपने कंज्यूमर सरप्लस बताओ, कहाँ पढ़ा आपने ये सब? तो बिल्कुल भी नहीं है। हाँ स्टार्ट ऐसे होता है, what is meant by marginal utility, ये आपका ग्यारहवीं में स्टार्ट हुआ था और पेपर वो आपका पूछता ही नहीं है। यहाँ तो इसलिए स्टार्ट करना पड़ता है आपका ताकि आपको थोड़ा सा बेस आपका तैयार हो जाए, ताकि आप आगे चीजों को अच्छे से पकड़ पाओ। पेपर में आपके ये आएगा, वो नहीं आएगा। Law of diminishing marginal utility नहीं आएगा जी, वो पूछ लिया आपसे ग्यारहवीं बारहवीं में, ये पूछेगा आपसे पेपर में। तो आप जब सिलेबस देखते हो और पहला पन्ना पलटते हो और उसको वैसे बंद कर देते हो, पेपर से वन वीक पहले पढ़ेंगे हम। और फिर जब आप टेन ईयर खोलते हैं और देखते हैं क्वेश्चन क्या क्या आए हैं पिछले साल, तो बोलोगे ये तो ऐसा कुछ भी नहीं है। तो अलर्ट रहें, शुरू से पढ़ें, सतर्क रहें, ठीक है, और दूसरों को भी सतर्क करें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। Thank you, thank you so much.